Hello everyone, welcome back to my channel Beauty Zone. आज मैं आपके साथ एक DIY toner share करूंगी कि हम टोनर को घर पर कैसे बना सकते हैं। मार्केट बेस में भी, मार्केट में भी आपको टोनर्स मिलते हैं, पर अगर हम घर पर, अगर हम इजी हैं, अगर हम नहीं ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाहते तो हम घर पर भी इजीली टोनर बना सकते हैं। अगर आप मार्केट बेस वाले भी लेते हैं तो प्लीज़ वो भी अल्कोहल फ्री ही प्रेफर कीजिए। वैसे टोनर के ऊपर मेरी फुल वीडियो मेरे चैनल पर है, आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और मैंने ये बनाया है DIY toner, ठीक है। इसमें आपको टू इंग्रेडिएंट्स मेन थे जो इसमें आपको यूज़ होंगे, ठीक है, green tea और एलोवेरा जेल। और green tea जो होती है वो एंटीऑक्सीडेंट होती है और आपके पोर्स को भी टाइटन अप करती है और बहुत ज़्यादा उसके बहुत विजिबल रिजल्ट्स आपको शो होते हैं। green tea बहुत बेनिफिशियल है हमारी स्किन के लिए। और एलोवेरा जेल तो आप सब जानते ही हैं, एलोवेरा जेल हमारी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो बाकी एलोवेरा जेल के ऊपर भी मेरे चैनल पर फुल रिव्यू है, आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। तो ये मैंने इसको स्टोर किया है फ्रिज में, ठीक है, तभी ये आपको थोड़ी सी फ्रॉस्टेड सी लग रही है। ये मैंने फ्रिज में ही स्टोर करके रखा हुआ था। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। और अगर आप इसको ट्राई करेंगे, बनाएंगे तो मुझे ज़रूर बताइए कमेंट में कि आपने ये बनाया और आपने इसको ट्राई किया तो आपको ये कैसा लगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
सबसे पहले हमने पानी को बॉईल करना है, पानी को गर्म करना है। आपने दो कप पानी लेना है, टू कप, दो कप पानी लेना है। और पानी जो आपने लेना है वो टैप वाटर ना हो, जो आप पानी पीते हैं फ़िल्टर वाला पानी, वो ही प्रेफर कीजिए, वो ही लेना है, वो ही इम्पॉर्टेंट है, वही आपने यूज़ करना है इसमें, ठीक है। फिर मैंने टू टी बैग्स ले ली हैं green tea की, ठीक है। अगर आपके पास मतलब कि ओपन है green tea तब भी आप टू स्पून्स ले सकते हैं। तो ये मेरे पास टी बैग्स थे, तो मैंने इनको ऊपर से कट करके दोनों सैशे मैंने बीच में डाले हैं। ये देखिए मैंने कट कर लिया है, कट करके मैंने दोनों सैशों को ऐड कर दिया है। Green tea एक एंटीऑक्सीडेंट है जो हमारे पोर्स को टाइटन अप करता है। Green tea बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। Green tea का फेस मास्क भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है जो आपकी स्किन को रेडिएंट करता है, आपके पोर्स को टाइटन अप करता है। ये देखिए फिर मैंने दोनों अपने सैशे जो हैं वो मैंने इसमें डाल लिए हैं, जो टी बैग्स दोनों कट करके ऊपर से मैंने उसमें ऐड कर लिए हैं। अब इसको मैंने बॉईल करना है।
अच्छी तरह से बॉयल करना है ताकि उसका कलर भी आ जाए और जो green tea का जो सेंस है वो सारा गुडनेस जो है वो उस पानी में ऐड हो जाए। आपने तब तक बॉयल करना है जब तक आपका ये दो कप पानी जो है वो एक कप पानी रह जाए, तब तक आपने इसको अच्छी तरह से बॉयल करना है। ये देखिए मेरा दो कप था और मैं आपको मैयर करके बता रही हूँ कहाँ था और कहाँ पे पहुँच गया है। दो कप था और एक कप रह गया है। अब इसको ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। गैस को बंद करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। फिर उसके बाद मैंने एलोवेरा जेल ली है। आपके पास जो एलोवेरा जेल है आप वो प्रेफर कीजिए। मेरे पास मामा अर्थ की थी, ये ट्रांसपेरेंट है, ये हेयर्स और स्किन दोनों में यूज़ होती है। तो मैं इसी के दो स्पून आपने एलोवेरा जेल लेने हैं। ये मेरे पास बॉटल है, स्प्रे बॉटल। आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है, जौन सी भी बॉटल है आप उसमें भी रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि स्प्रे बॉटल ही लेना, स्प्रे बॉटल में थोड़ा सा कन्वीनियंट हो जाता है। फिर आपने इसको स्टर कर लेना है अच्छी तरह से। स्टर करके आपने इसको शेक करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितना इजी है इसको घर पे बनाना। और इसको उसके बाद आपने इसको फ्रिज में स्टोर करके रखना है। आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। दस से बारह दिनों बाद आप दोबारा इसको बना सकते हैं। आप खुद इसका विजिबल रिज़ल्ट देखेंगे।
आपने मेरी वीडियो देख ली, आपको कैसी लगी? आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिए एक बार। ज़रूरी नहीं है कि हमें हर बार मार्केट बेस वाले ही लेने चाहिए, हमें घर पर भी ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और इसको बनाना कोई ज़्यादा टफ नहीं है, आपने देख ही लिया है, ठीक है। इस सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपको डेली आप अपने घर पे भी यूज़ करते हैं, ठीक है। आप उसी से ही इसको बना सकते हैं। और हाँ, आप इसको फ्रिज में 10 से 12 दिनों के लिए स्टोर करके इजीली रख सकते हैं ताकि ये कोई ख़राब नहीं होगा। लेकिन फ्रिज में रखना, फ्रीज़र में नहीं, फ्रिज में। और आप इसको एज आ मतलब यूज़ कब करना है ये आपने मॉर्निंग में और नाइट में, दोनों टाइम, मॉर्निंग और night, after the face wash. जैसे ही आपने फेस को अपने वॉश करने के बाद आपने इसका स्प्रे करना है, ठीक है, ऐसे एज इट इज़. और अपनी स्किन पे इसको अच्छी तरह से आपने पेनिट्रेट करना है, ठीक है। और ये नहीं है कि भी आपने एक टाइम कर लिया, दो, दोनों टाइम आपने इसको अप्लाई करना, दो टाइम तो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। फ्रिज में आप इसको इजीली स्टोर करके रख सकते हैं। अब विंटर्स हैं तो आप थोड़ी देर बाहर निकाल के पहले रख लीजिए ताकि स्प्रे हो जाए इजीली, ठीक है, आपको बहुत ज़्यादा ठंडा ना लगे, और आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये आपके पोर्स को टाइटन अप करता है, toner आपकी डेली लाइफ में आपने इसको इंक्लूड करना है अपनी सीटीएम रूटीन में। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। और एक और बात, अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं भी है तो आप सिंपली किसी भी बॉटल में आप इसको स्टोर कर सकते हैं और आप इसको कॉटन पैड पे लेके अपना डैब डैब करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने स्प्रे करना है, स्प्रे बॉटल हो तो और भी ज़्यादा इजीली आप इसको, आपके लिए कन्वीनियंट हो जाता है इसको यूज़ करना। स्प्रे बॉटल आपको ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह इजीली ये मिल जाएगी, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। Thank you, thank you so much.